दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कितनी चोटी जगा पे आप अपनी CD बना सकते हो उसका full design बताऊँगा कैसे आप मतलब इस वीडियो को देखने के बाद खुद आप अपनी CD बना सकते हो भीना किसी आर्किडेक्ट किसी एंजिनियर के सब मैं basic बताऊँगा minimum जगा कितनी लगेगी एक CD को बनाने में सामने जो CD देख रहे हो इसी एक example लोगा इसी पर मैं बताने वाला हूँ आपको चलो start करते हैं सबसे पहले जाके आप channel को subscribe कर लो क्योंकि यहां practical knowledge आपको इसी channel पर मिलेगा jobs के link तो minimum space required for staircase कोई भी staircase बनानी आज मैं पूरा आपको बताने वाला हूँ कैसा बहुत मज़ा आने वाला है इस topic में पढ़के आपको क्योंकि इस topic के बाद आप खुद अपनी CD बिना सकते हो ना किसी architect की जरूर होता है मिस्तरी को खुद समझा सकते हो ठीक है तो start करते हैं पहले होता है riser चलो मैं आपको बताते हैं टपा जो हमारा बनता है जैसे हमारी कुछ सेड़ी दिखती है जब बन जाती है तो यो riser होता है इस ही हम riser बोलते है यह riser आ गया यह जो यह वाली चीज़ी होती है न उपर उपर यह riser आ गया 6 इंच से 8 इंच इसको आप रख सकते हो चेंच रखोगे अच्छा है क्योंकि जब बुड़ा घर पे होगा तो उसको चणने में दिकत नहीं होगे जितने चोटा होगा उतना सही होगा और ट्रेड की बात करें हम ट्रेड इसे बोलते हैं यह वाला हिस्सा तो इसको रखते हैं 10 इंच से 12 इंच तो यह भी जितना फूट आ जाएगा आपका पाउँ आ जाएगा इस पे तो उतना आपको रखना चाहिए अच्छे से पाउँ आ जाए यह नहीं कि आदा पाउँ रहे वो रिस्की रहता है तो यह स्टैंडर साइज आगे इनके यह पता चल लगे अभी आओ नीचे अभी इस सब बूर जाओ जो दिख रहे हैं आपको यह बाद में साथ में बताते जाता हूं आपका घर की शत्की मतलब जो हाइट रखी जाती है बेसिकले दस फूट तो ह आपको देखो आपको डॉग लग मनानी है इस मतलब जिसमें ऐसे चड़े लेंडिंग था रिदर चड़े बीच में जगाँ बच गई तो एक होती है सीधी सीधी मतलब सीधी आपने देखियोगी दुकानों बुकानों पर सीधी रहती है ऐसे वहुत सिंप ल, उसको कोई क् मतलब जितनी हाइट होगी तो इसको 2 से डिवाइड कर ले ना 10 फुट थी इसको 2 से डिवाइड कर लिया हमारा आगया 5 फुट तो हमारी लेंडिंग रहेगी 5 फुट पे ये तो आगया आपको ऐसे वी आइडिया हो जाएगा दूसरा स्टैप क्या करने है आपको ये पहला स्टैप हो गया दूसरा स्टैप को करने है आपको नंबर आप स्टैप निकालने है कि हमारे स्टैप कितने होगे इसमें आपको क्या करने है देखो जो आपकी हाइड होगी ना 10 फुट हमारी हाइड है दस, डिवाइड पाए, कितने का राइजर आप दे रहे हो, ये वाला, ये राइजर, जैसे मैंने ये बताए ने, ये राइजर होता है हमारा, ये राइजर कितने का दे रहे हो, तो मैंने बताए 6 से 8 होता है, तो हम दे देते हैं 6, मैंने बोला 6 देते हैं, छोटा सा अच्छ उसको डिवाइड कर लेना 12 से क्यूं? इसको हम फुट में कनवर्ड कर लेंगे तो हमारा निकलाएगा कि 20 स्टेप हमें लगेंगे मतलब 10 डिवाइड भाइड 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 भाइगा गुछ आपका तो इसको डिवाइड करेंगे हम इससे तो आजाएगे 20 नग हमें स्टेप देने हैं तो कितना हो गया? एक राइजर एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नो, दस खीक है? 10 राइजर हमारे हो गए क्लेर? मतलब 10 राइजर हमें हो गए क्या करना है? 20 राइजर हमारे टोटल आ रहे हैं 10 लेंडिंग तक दे दो, 10 उपर दे दो, हमारा ब्राबर जगा हो जाएगे तो 20 नग आगे, फिर राइजर हो गए हमारे 20 ट्रेड कितना हो गए? ट्रेड हमेशा यह वाला यह, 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 मतलब यह जो आपका, वो एक नग हमेशा कम होता है किसे राइजर से तो गरदें है 20-1 हो गया, 19 नग हमारे ट्रेड आगे इधर तक कौँच्च के च्लेड हो गया आपको अब भी यहां से यहां हो गया, अभी क्लेड करना है हमें कि हईड तो हमें यह निकल गया हमारा अभी हमें करना है अगर मैं इसका प्लान देखूं तो हमारे सीडी कुछ ऐसे देखी ये बूर्जाव वैल्यू ये मत देखो अभी ठीक है तो इसको क्या करना है 10 राइजन हमारे ऐसे आएंगे लेंडिंग तक तो 10 और ट्रेड कितनी आएंगी मैंने कहा ट्रेड आती है ये कम राइजन में से तो 10 माइनस बाणना हो गए 9 9 हमारे यहां पर होंगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो ये आगे तो इसको मल्टिप्लाइग करते हैं आपको 10 से क्यों 10 से करना है क्योंकि हमारा जो हम ट्रेड ले रहे हैं वो कितना लिया 10 से 12 होते हैं मैंने 10 से ले लिया 10 तो हो गया clear हो गया 9 फिर क्या करना है को 9 इंटू 10 वो आए 90 हमारा 90 उसको डिवाइड कर देना है 12 से क्योंकि हमें इसको foot में convert कर लिया तो ये आगया 7 foot 5 इंच यहां से लेके यहां तक कितनी जगा होगे हमारी 7 foot 5 इंच इसी को निकालने के लिए हमने ये process किया क्योंकि हमारी इदर कितनी सिविया है इसको plan कुछ ऐसा दिखेगा यहां तक हमारी है 10 10 टपे से और उसमें ट्रेड कितने आएंगे 9 तो 9 को हम multiply करेंगे किस से इदर इसका कितना हमारा 10 इंच 9 इंटो 10 हो गया 90 इसको डिवाइड करते हैं फूट में करने के लिए 7 foot 5 इंच फिर आती है हम यहां चड़गे यहां से चड़ए यह लेंडिंग यह शट की उपर आजाए यहां से चड़ए फिर आती है हमारी लैंडिंग लैंडिंग आपको यह मैं बता रहा हूँ minimum आपको इससे बड़ी रखनी है इससे चोटी कविन रखनी है सबसे चोटा साइज मैं बता रहा हूँ इससे चोटा रखोगे वो standard साइज नहीं रहता वहां दिक्कत आयती है चलने फिरने में तीन फूट रख ली हमने यह तीन फूट रख ली हमने ठीक है तो यहां से यहां हो गया तीन फूट फिर फिर हम इस तरफ आते हैं तो यह भी हमारे तीन है यह तीन हो गई बाकी टपे हमारे इदर भी दस थे तो ये भी हमारा हो गया कितना यहां से लेके 7.5 clear ये हो गया बीच में आपको इसको जगह रख देंगे चार इंच आपकी जगह इसमें होनी होनी चाहिए मतलब सुवा में हम आपको रखना ही रखना है तो इन दोनों को प्लस करते हम 7.5 प्लस 3 कितना हो गया 10.5 ठीक है फिर इसको प्लस करते है ये एरिया 3 फूट ये था हमने ये रख है और इसकी विट्थ ये विट्थ 3 फूट ले लो minimum 3 फूट आपको रखनी रखनी है बाकि इससे ज़्यादा ही होनी चाहिए 3 फूट से कभी भी कमनी करनी है 3 फूट ये हो गया 3 फूट ये हो गया चुड़ाई तो 3 प्लस 3 छे प्लस 4 तो हो गया 6.4 इंच तो इसको लिख दिया 6.4 इंच अभी क्या करना है इसको हमने स्केर फिट में इसका एरिया निकालना है minimum एरिया 65.89 65.89 स्केर फिट आपको minimum जगा चाहिए इस ऐसी सीडी को गुमाने में मतलब यहां से चड़ेंगे ऐसे गुम के सीधा शत पे बाकी इदर एक भीम आ जाएगा लैंडिंग के नीचे और दो कॉलम आ जाएगे तो ये था मतलब basic डिजाइन था तो इसको करने के लिए था basic step थे पहले half में landing दे देनी है बाकी step निकाल देने total केतने आएगे आदे आदे लेंडिंग तक दे देने आदे ऊपर दे देने है तो उसके बाद आपको यही process फालू करके आपको पता चल जाएगा यह शेफूट चारिंच इतनी जगा में आपकी सेड़ी अच्छे से बैठ जाएगी आपनी residential गर की तो आई होप आपको समझ आ गया होगा इसके लेटर कुछ भी question रहता है आप comment करो मैं जरूर बताऊँगा आपको कि क्या उसमें होना जाएगी प्लीज जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि डेली वीडियोस आ रही है चैनल सब्सक्राइब किया रहेगा तो आपको notification डिरेक्ट आएगी bell icon भी दबा लेना क्योंकि जॉब के हर चीज इस चैनल पे आपको मिलेगी कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है वी ज़िस स्वाई जाईएगे अंवेर ट्यावश